अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज जो रेसिपी शेयर कर रही हूँ वो banana pancake की है। इसकी रेसिपी बहुत ही सिंपल है, आप इसे ब्रेकफास्ट में बना सकते हैं। चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। pancake बनाने के लिए चार केले को ब्लेंडर में ब्लेंड कर लिया है और इसमें एक कप दूध ऐड किया है, चार टेबल स्पून शुगर और one teaspoon vanilla essence add किया है और इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसे इतना मिक्स करना है कि इसमें कोई लम्स ना रहे। अब इसमें वन टीस्पून बेकिंग पाउडर और one four teaspoon baking soda add किया है और एक चुटकी नमक ऐड कर दिया है और इसमें दो कप आटा ऐड कर दिया है और इसे एक बार फिर अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसमें दो टेबल स्पून ऑयल ऐड किया है और दोबारा इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। नेक्स्ट स्टेप में ब्रश से ऑयल लगाया है पैन में। अब इसमें pancake के बैटर को ऐड किया है और इसे पैन में फैला लिया है। इसे पकने देंगे। जब ये एक साइड से पक जाए तो इसके साइड चेंज कर लेंगे। ये देखिए pancake तैयार है। अब इसे उतार लेंगे। अब इसी तरह एक और pancake तैयार कर लेंगे। इसकी रेसिपी बहुत ही सिंपल है और आसानी से बन जाती है। आप इसे ब्रेकफास्ट में बना सकते हैं। बच्चे इसे शौक़ से खाते हैं। अगर आप इस पर चॉकलेट सॉस या शहद वगैरह लगा दें तो बच्चे और शौक़ से खाएंगे। आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।